पैसों की ये सब मोह माया है, पैसों से ही सुखी हर काया है, पैसे ने सबको नचाया है। आज हर किसी ने स्वार्थ और लालच को अपना साथी बनाया है। ये तस्वीरें देखिए जरा, ये तमाम तस्वीरें उन लोगों की हैं जिन्होंने अपनी लाइफ में कई मुकाम हासिल किए हैं, अपने अपने क्षेत्रों में नाम कमाया है, अपनी पहचान बनाई। यानी मेहनत के दम पर आज लोग इन्हें जानते हैं। लेकिन हाल ही में कुछ ऐसा हो गया कि सभी हैरान रह गए कि ऐसा कैसे हो सकता है। कई लोगों को तो यकीन ही नहीं हुआ कि कुछ ऐसा भी हो सकता है। दरअसल सभी जानते हैं कि बीते कुछ महीनों पहले ट्विटर के मालिक Elon Musk की तरफ से एक घोषणा की गई थी कि आने वाले दिनों में भारत में ट्विटर ब्लू टिक के मोबाइल यूजर्स के लिए नौ सौ रुपये का भुगतान करना होगा, जबकि वेब के लिए यूजर्स को छह सौ पचास रुपये का शुल्क देना होगा। अमेरिका की बात करें तो वहां ब्लू टिक मोबाइल के लिए 11 अमेरिकी डॉलर प्रति माह और सालाना एक सौ चौदह दशमलव निन्यानवे डॉलर प्रति वर्ष देना होगा, जिसे 21 अप्रैल 2023 को लागू भी कर दिया गया। और इसकी वजह से भारत की तमाम नामी हस्तियों के ट्विटर से ब्लू टिक हट चुके हैं, जिसे लोग हैरान हैं। ये चर्चा का विषय बन गया है कि भाई पहले जो था वो आपको खबर की क्रेडिबिलिटी और एक लंबे अरसे के बाद लोगों के काम और उनकी पहचान के अनुसार अकाउंट को जो है वो वेरीफाई किया जाता था। लेकिन अब इस तरह के पैसों के दम पर सभी को ब्लू टिक दिया जा सकता है। और पहले किसी भी वेरीफाइड अकाउंट से जब कोई किसी भी तरह की खबर की जानकारी दी जाती थी तो उसकी क्रेडिबिलिटी होती थी, लेकिन इस तरह से पैसों के जरिए हर किसी को ब्लू टिक देना सही नहीं। बता दें कि इस वक्त ट्विटर ने भारत के कई बड़े चेहरे, चाहे वो किसी भी क्षेत्र से आते हों, उनके ट्विटर से ब्लू टिक हटा दिया है। इसमें virat kohli, अमिताभ बच्चन, सलमान खान, शाहरुख खान, प्रियंका चोपड़ा, बीजेपी का ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट, इसके साथ ही उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ समेत तमाम नामी हस्तियों के ट्विटर से ब्लू टिक गायब हो चुका है। बताते चले कि Elon Musk ने ट्विटर को खरीदने के बाद उसमें कई तरह के बदलाव किए थे, जिसके बाद नियम बनाया गया था कि वेरीफाइड अकाउंट्स के लिए यूजर्स को पैसे चुकाने होंगे, जिसके बाद से तरह-तरह की बातें हुई। और मस्क के नए-नए तरीकों से पैसे कमाने की नीति पर आपका क्या सोचना है? क्या लोगों को खरीद कर ब्लू टिक लेना चाहिए? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए।